दोस्तों, मेरे एक कस्टमर थे, उन्होंने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा था। एक्चुअली उनका मेन मोटिव था कि वो जब चाहें अपने डीवीआर को अपने Mobile Phone से कहीं से भी ऑन या ऑफ कर सकें। सो, क्या ऐसा कोई प्रोसीजर है? सो yes दोस्तों, उसका प्रोसीजर है। मैंने उसको यूज़ किया, मैंने उनके यहाँ पे एक डिवाइस इंस्टॉल की और उसके थ्रू उनका डीवीआर वो जब चाहें Mobile Phone से कहीं से भी, ऐसा ज़रूर नहीं कि वो उनको सेम साइट पे होना ज़रूरी है, उनको वाईफाई में होना ज़रूरी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो अपना फोर जी डाटा के थ्रू ऑन करके अपने डीवीआर को, अपने कैमरा सिस्टम को कहीं से भी, कैसे भी, कभी भी ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो क्या प्रोसीजर है, आज मैं लेके आया हूँ ये वाली वीडियो। क्या आइटम है जिसके थ्रू आप ये सेटिंग कर सकते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेस द सब्सक्राइब आइकन और साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकन नई और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you. गाइस, मैं आपके लिए लेके आया हूँ आज एक प्रोडक्ट। इसकी पहले वीडियो बना चुका हूँ स्मार्ट वाईफाई स्विच नाम से। सो, आज इसके थ्रू ही हम ये प्रोसीजर करने वाले हैं। आज मैं आपको इसके कनेक्शन बताऊंगा, आज मैं आपको इसको बाय कहते हैं कि प्रैक्टिकली पूरा इसका फंक्शन दिखाऊंगा कि कैसे ये वर्क करता है, कैसे आप Mobile Phone से इसकी ऐप इंस्टॉल करके आप इसको एनेबल कर सकते हैं, कैसे आप कहीं से भी अपना वाईफाई या अपना फोर जी के थ्रू कहीं से भी इस वाले स्विच को जो इसमें करंट निकल रहा है वो डीवीआर को देते हैं। या इसका ज़रूर नहीं है कि आप इसको डीवीआर के लिए यूज़ करें, मतलब आज की वीडियो मैंने बनाई है इस पर्पज़ से क्योंकि मेरे कस्टमर ने ऐसी डिमांड की थी, तो मुझे लगा शायद आपके कस्टमर भी ऐसी डिमांड करते होंगे। मेरे चैनल पे मैक्सिमम जो सब्सक्राइबर हैं वो cctv इंस्टॉलर ही हैं, तो इसलिए मैंने ये टाइटल चुना कि आप अपने डीवीआर को कहीं से भी ऑन या ऑफ कर सकते हैं। बट इस डिवाइस के थ्रू आप अपने फ़ैन को, अपने ट्यूबलाइट को, जैसा मैंने बताया था, उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो आज मैं आपको इसका थोड़ा प्रैक्टिकल बताऊंगा, प्रैक्टिकली कनेक्शन करके बताऊंगा कैसे करते हैं वो बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप ये डिवाइस देख लीजिए, थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाए कि इसका क्या चीज़ है, कैसे वर्क करती है। तीन कनेक्शन यहाँ पे हैं, दो कनेक्शन यहाँ पे हैं। टोटल पांच पिन के कनेक्शन होते हैं जिसमें हमें चार में कनेक्शन करना पड़ता है। पांचवा पॉइंट किस लिए होता है वो भी आपको बताऊंगा। सो आपको सिंपली यहाँ से वायर डालनी है, कहाँ का निकालनी है वो आपको दिखाऊंगा सामने बोर्ड पे। तो चलते हैं बोर्ड पे। तो दोस्तों आगे हैं बोर्ड पे। ये हमारी हो गई स्विच प्लेट, जिसमें तीन पॉइंट एक साथ हैं और दो पॉइंट एक साथ हैं। सो ये पांच पोर्ट की स्विच प्लेट है। जो इसके तीन पॉइंट्स हैं वो ये रहे और जो इसके दो पॉइंट्स हैं वो ये रहे। आप थोड़ा सा देख लीजिए एक बारी।
ये टोटल पाँच पॉइंट की स्विच प्लेट है। सो, ये किस किस कनेक्शन आपको कहाँ कहाँ करने पड़ते हैं पहले आपको वो बताता हूँ, देन इसको बिजली से कैसे कनेक्ट करना है वो दिखाऊंगा, और कैसे ये वर्क करता है वो भी हम प्रैक्टिकली ऐप इंस्टॉल करके देखेंगे। गाइस इसके जो ये दो पॉइंट है, ये है न्यूट्रल, ये है एल, एल मतलब 220 वोल्ट की जो पावर होती है वो हमें यहाँ पे देनी पड़ती है। ये इसका पॉइंट है आउट और ये हो गया स्विच। सो ये पांच पॉइंट ऐसे हैं। इसे कनेक्शन कैसे करना है मैं आपको वो बताता हूँ पहले। इसमें ये जो दो पॉइंट हैं ये जाएंगे आपके 220 कनेक्शन में, जो हमारी बिजली सप्लाई होती है ये आपको वहाँ पे जोड़ने हैं 220 के अंदर ये दो पॉइंट आपने जोड़ने हैं। अब रही बात हमारा DVR का पॉइंट आपने कहाँ पे जोड़ना है वो समझ लीजिए। एक ये वाला पॉइंट हो गया, एक ये वाला पॉइंट हो गया, ये दोनों पॉइंट आपके जुड़ेंगे DVR के प्लग से। ये हमारा DVR का अडॉप्टर हो गया, सपोज कीजिए जिसकी लीड DVR में जा रही है, ये हमारा DVR हो गया और ये हमारा अडॉप्टर हो गया। सो दोस्तों ये जो मैं आपको समझाया है ये बेसिकली 220 वोल्ट की तार आ रही है। आपने ये दो तारें यहाँ पे जोड़ दी, न्यूट्रल और आउट जो निकली उसको आपने DVR के अडॉप्टर में जोड़ दिया। अब आप जब भी Mobile Phone से ऑन करेंगे DVR ऑन, जब भी ऑफ करेंगे DVR ऑफ। लेकिन ये कनेक्शन करने के लिए आपको बेसिकली ऐसे कोई कनेक्शन तो होते नहीं है। नॉर्मली कनेक्शन कैसे होते हैं, जहाँ पे आप जाएंगे वहाँ पे वहाँ पे लगे थे ऐसे स्विच बोर्ड जिसमें मैंने एक बल्ब लगाया हुआ है चेक करने के लिए। ये समझिए DVR है हमारा, ये हमने DVR का अडॉप्टर यहाँ पे डाला हुआ है और ये वाली डिवाइस हमने इसमें कनेक्ट करनी है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें कनेक्शन किस टाइप के होते हैं एक बार आप ये देख लीजिए। इस टाइप से कनेक्शन होते हैं। मैं आपको अभी सामने बोर्ड पे दिखाता हूँ, समझाता हूँ कि कनेक्शन कैसे होते हैं और आपको कनेक्शन क्या करने पड़ेंगे इसमें अपनी डिवाइस को एक्टिवेट करने के लिए। दोस्तों कोई भी टेक्निकल बंदा होगा तो वो उस फॉर्मेट से समझ चुका होगा कनेक्शन कैसे करने हैं, लेकिन मैं दोनों तरफ लेके चल रहा हूँ कि एक हो गया ट्रेन बंदा जिसको इलेक्ट्रिकल की नॉलेज है और एक हो गया ऐसा बंदा जिसको नॉलेज नहीं है कि बोर्ड में कैसे कनेक्शन होते हैं, हमें क्या करना पड़ेगा। सो गाइस हमारा एक होता है बिजली का बोर्ड, ये समझिए बिजली का बोर्ड हो गया, इसमें ये हो गया हमारा सॉकेट, ये हो गया हमारा स्विच, ये सॉकेट है, ये स्विच है। जो हमारे 220 की तार आती है वो अंदर कैसे जुड़ी होती है कि हम यहाँ पे प्लग एंटर करते हैं और हमारा जो DVR है वो ऑन हो जाता है। तो वो मैं आपको बता दूं, हमारे पीछे से 220 की दो तारें जो मीटर बॉक्स से आती है या फिर हो सकता है आपके ऊपर नीचे बोर्ड से आती हो, वो कैसे कनेक्ट होती है। इसमें दो तारें निकलती हैं।
एक होती है ब्लैक, एक होती है रेड। सो ये दो तारें यहाँ से आती हैं। ये कैसे कैसे कनेक्ट होती है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। सपोज कीजिए ये ब्लैक तार है वो है न्यूट्रल, तो जो हमारा जो रेड तार है वो जाती है डायरेक्टली इस पॉइंट में, यहाँ पे कनेक्ट हो जाती है। और जो हमारी ब्लैक वायर है वो चलती है, वो जाती है स्विच के किसी एक पोर्ट में, जो ON/OFF का स्विच होता है हमारा। अर्थिंग की तार अलग होती है, उसको आप छोड़ दीजिए अभी। तो अब ये पॉइंट और ये पॉइंट बचता है, इसमें यहाँ से एक सेपरेट तार जोड़ी जाती है जो इन दोनों कनेक्ट करता है। जैसे ही हम ऑन करते हैं इस वाले पॉइंट में 220 वोल्ट आ जाते हैं और हमारा सिस्टम वर्क करना स्टार्ट कर देता है। अब क्या किया जाए जो कि हमारा जो पीसीपी है वो वर्क करे। हमारी पीसीपी में अंदर जो हमारा बोर्ड है, smart suitch जो है, उसमें 5 पॉइंट हैं, 1 2 3 4 5। ये 3 पॉइंट अलग हैं, 2 पॉइंट अलग हैं। इस पे आप सपोज कीजिए जो हमारी ये वाली वायर है वो तो है न्यूट्रल, तो हम इसको लेके सिंपली न्यूट्रल में जोड़ देंगे। ये हमारी हो गई आ, जो मेन हमारी 220 में जानी है, उसको लेके हम सिंपली बोर्ड में यहाँ पे पॉइंट में जोड़ देंगे। सो दोस्तों ये तो हो गए हमारे कनेक्शन कि हमें यहाँ पे 220 हमें मिल गई, इसको 220 वोल्ट मिल गए, हमारी डिवाइस जो है ऑन होनी स्टार्ट हो गई, ब्लिंकिंग करना स्टार्ट हो गई। अब ये वाला पॉइंट हमें ऑटोमेटिकली मिल जाएगा, इसे हमें कुछ नहीं करना अगर हम ऐसे कनेक्शन कर रहे हैं बोर्ड के अंदर तो। अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सिर्फ एक पॉइंट लेना पड़ेगा और उस पॉइंट को जो कि आउट है, ये हमारा आउट हो गया, ये हमारा 220 वोल्ट हो गया, जो ये दोनों पॉइंट चल रहे हैं हमारे। और इसको हम देने का फ़ायदा है नहीं क्योंकि अब हमारा कनेक्शन सेपरेट हो गया। तो दोस्तों हमें अब क्या कनेक्शन करने पड़ेंगे मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हमारा ये ऑन करते ही यहाँ पे वोल्टेज आ रही थी, वो वोल्टेज आनी बंद हो जाए तो हम सबसे पहले इस वायर को डिस्कनेक्ट कर देंगे। हमें ये वाली वायर अब कनेक्ट नहीं रखनी अगर हम smart suitch लगा रहे हैं। अब इसमें 220 वोल्ट कैसे आएंगे वो आपको बता देता हूँ। जो हमारा ये वाला आउट वाला पॉइंट है ये चल रहा है और ये सीधा आपने इसमें जोड़ देना है। गाइस अब हमारा जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे इस आउट के थ्रू यहाँ पे वोल्टेज आ जाएगी, इन दोनों पॉइंट में 220 वोल्ट हो जाएगी और हमारी डिवाइस ऑन हो जाएगी। वो सब कैसे होगा मैं आपको दिखाता हूँ अपने बोर्ड पे मैंने कनेक्शन कैसे किए हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं मेरी डिवाइस, मेरी डिवाइस में 5 तारों में 4 तारें में लगा रखी हैं।
आप ये देख सकते हैं ये पॉइंट कहाँ कहाँ जा रहे हैं, आप ये चेक कर सकते हैं। जो आपको सामने बोर्ड में बताया है सेम कनेक्शन मैंने यहाँ पे दिए हैं। और ये डिवाइस हमारी अभी जो लाइट्स है उसकी ON/OFF हो रही है। वो ON/OFF क्यों हो रही है? क्योंकि अभी तक हमने इसको मोबाइल से पेयरिंग नहीं किया हुआ। तो सबसे पहले हमें Mobile Phone पे जाना पड़ेगा, ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी और उसको पेयर करना पड़ेगा। पेयर कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ अपने Mobile Phone पर चल के। तो दोस्तों आगे हैं Mobile Phone पे। Mobile Phone पे आपने सबसे पहले एक ऐप इंस्टॉल करनी है, जो कि मैं आपको लिंक दे दूंगा उसका। आपको यहाँ पे नीचे डिवाइस का ऑप्शन दिख रहा है। इंस्टॉल होने के बाद आपको सबसे पहले रजिस्टर करना पड़ेगा आपके मोबाइल नंबर से, वो सारी डिटेल आपको मिल जाएंगी। सो, मैं ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हूँ। मैं सिंपली डिवाइस ऐड करनी है तो डिवाइस पे क्लिक करूँगा, वाईफाई स्विच पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे मेरा वाईफाई जो मेरे फ़ोन पे कनेक्ट होगा, आपको वाईफाई अपना कनेक्ट रखना है फ़ोन पे, जिस वाईफाई से आपको पेयर करना है अपने स्विच को। तो मेरा वाईफाई कनेक्टेड है गुलशन नाम से, तो वो शो हो गया। यहाँ पे आपने डालना है पासवर्ड और कर देना है इसे कनेक्ट। तो वाईफाई का पासवर्ड ही आपको डालना है, आपकी डिवाइस जो है वो कनेक्ट हो जाएगी। कनेक्ट होने के लिए वो क्या होगा, आप देखेंगे डिवाइस पे तो उसकी जो लाइट्स है वो थोड़ी सी फास्ट लिंकिंग होगी। तीन मिनट का टाइम बोलता है, लेकिन ये हार्डली हार्डली तीस सेकंड में आपका जो स्विच है वो आपके फ़ोन पे इंस्टॉल हो जाता है। सो एक बारी इसको होने देते हैं। आप देख रहे हैं मेरा WIFI Suitch ऐड हो गया है, मेरी डिवाइस के लाइट कंटिन्यू ऑन हो गई है। तो WIFI Suitch को मैं कर सकता हूँ नाम चेंज, मैं कर देता हूँ DVR और इसको डन कर देता हूँ। तो जैसे आप देख रहे हैं मेरे फ़ोन पे आ, मेरा DVR जो है उस नाम से एक डिवाइस ऑन हो गई है और इसको मैं ऑन करता हूँ, ऑफ करता हूँ, मेरे हाथ में है। सो, कैसे वर्क करता है मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ अपनी डिवाइस को। सो, ये मेरा बल्ब है, ये मेरा Mobile Phone है। इसको मैं जैसे ही ऑन करता हूँ मेरा बल्ब ऑन, जैसे ही ऑफ करता हूँ बल्ब ऑफ। तो बल्ब का मतलब DVR समझिए, या फिर अगर आप लाइट से कनेक्ट लाइट समझिए। सो गाइस जैसे ही ऑन करता हूँ ऑन, जैसे ही ऑफ करता हूँ ऑफ, ON/OFF. अब अगर सपोज कीजिए मैं अपने प्रेमिस पे नहीं हूँ, मैं अपने वाईफाई पे नहीं हूँ, मैं अपने फोर जी डाटा पे वर्क कर रहा हूँ, तो कितने फास्टली वर्क करता है मैं दिखा देता हूँ आपको। तो जैसे मतलब वाईफाई बंद कर दिया है, वाईफाई फोर जी ऑन कर दिया है। अब मैं एक बार ऑन करता हूँ, ये किया मैंने ऑन, ये किया मैंने ऑफ, ON/OFF. सो ये मेरा प्रॉपरली वर्क कर रहा है बिना किसी टाइम डिले के, जीरो सेकेंड डिले में। मतलब जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया आपका ऑन हो जाता है, जैसे ही आप ऑफ कर रहे हैं वैसे ही आपका ऑफ हो जाता है। सो, इस कनेक्शन के थ्रू आप अपने DVR को ऑन कर सकते हैं। इस कनेक्शन के थ्रू आप अपने आ, किसी भी आ, अपने स्विचेस को कोई भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें चार स्विच वाली किट भी आती है। आ, मतलब आप अगर चाहें, जैसे आपका बोर्ड हो आ, जिसमें चार पॉइंट एक साथ हैं, जैसे पंखा, ट्यूबलाइट, नाइट बल्ब, तो आप इन चारों पॉइंट को अपने फ़ोन से ON/OFF कर सकते हैं। मेरे पास गीजर वाली किट भी आ गई है, गीजर भी आप ON/OFF कर सकते हैं, एसी भी ON/OFF कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर हमारी जो स्विच है उसमें आ गई है।
अब सबसे बड़ी बात आती है कि इस smart suitch का प्राइस कितना है। सो गाइस, smart suitch का प्राइस काफ़ी लो है, बहुत ज़्यादा लो नहीं है। अगर आप चाइनीज़ से कंपेयर करेंगे, जो चाइनीज़ स्विचेस आते हैं सो उसमें ऐसे फीचर नहीं मिलते। आपको बताना भूल गए, ये पांचों पॉइंट जो खाली था वो किस लिए होता है। सो गाइस, ये पांचों पॉइंट जो होता है हमारा, सपोज कीजिए आपने कनेक्ट किया अपनी ट्यूबलाइट से ये स्विच को, अपने ट्यूबलाइट अपने बटन के डाल के इसको ट्यूबलाइट से कनेक्ट कर दिया। अब जो ट्यूबलाइट में स्विच का पांचवा पॉइंट होता है, जो कि हमने इसको डिस्कनेक्ट कर दिया था, पांचवा पॉइंट ये वाला है। ये वाला पॉइंट अगर आप दे देंगे, सपोज कीजिए ये वाला पॉइंट निकला और इसको आप दे देंगे अपनी प्लेट के अंदर, यहाँ पे देंगे आप इसको पांचवें पॉइंट पे आउट के साथ वाले में। इसका फायदा क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आप अपने बटन को ऑफ करेंगे आपकी ट्यूबलाइट ऑफ हो जाएगी। जब भी आप Mobile Phone से ऑन करेंगे आपकी ट्यूबलाइट ऑफ हो जाएगी, मतलब ये बटन जो है वो टू वे बन जाएगा। ये फीचर चाइनीज़ किट के अंदर नहीं है। और भी कई सारे फीचर हैं जिसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा, लेकिन आज की मेरा मेन मोटिव था कि आपको बताने का कि आप डीवीआर को ON/OFF कर सकते हो अपने Mobile Phone से। सो अगर ऐसा कोई आपसे पूछता है तो इस फीचर को आप बोल सकते हैं हाँ जी हमारे पास है। इसका प्राइस कितना है वो जानने के लिए डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक दे रहा हूँ, जहाँ पे क्लिक करके आप इसका प्राइस देख सकते हैं, इसको बाय कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी वहाँ मेंशन है वेबसाइट पे कि आप मेरे बारे में कुछ मुझसे बात करना चाहते हैं, व्हाट्सएप करना चाहते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आप डीलर हैं तो आप मुझे अपना विजिटिंग कार्ड भेज सकते हैं। अगर आप बल्क बायर हैं तो भी आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो उम्मीद करूंगा आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक पे क्लिक कर दें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अगर आप मेरी बाकी वीडियो नहीं देखी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं। मेरे चैनल पे जाके मेरे चैनल पे जाके मेरी बाकी वीडियो भी देख सकते हैं। मैं किस किस आइटम में डील करता हूं वो भी लिंक नीचे छोड़ दूंगा, उसमें सारी वीडियो हैं कि आप मेरे से क्या क्या बाय कर सकते हैं। So thank you so much इस वीडियो को इतना एंड तक देखने के लिए। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.